इसी भारत की सबसे बड़ी institutional investor यानी संस्थागत निवेशक है और LIC की बहुत सारी कंपनियों में महत्वपूर्ण share holding है इस वीडियो में हम उनमें से कुछ कंपनियों को गौर से देखेंगे LIC के investments को समझने के लिए चलिए share पर चलते हैं कुछ दूर चलने के बाद हमें एक bank देखेगा बैंकों की बात करें तो LIC के पास ICICI, Axis Bank और भारत की सबसे बड़ी bank SBI में 9% से ज़ादा की share holding है इसके अलावा LIC के पास Yes Bank, Punjab & Sin Bank, PNB, Union Bank of India और Canada Bank में minority share holding भी है कुछ और आगे बढ़ने के बाद हमारे चारो और हैं आस्मान छूती इमारतें ये हैं steel और concrete के आधूनिक चमतकार Steel की बात करें तो LIC के Tata Steel और Steel Authority of India में लगबग 9% से ज्यादा की share holding है और cement के मामले में LIC के पास ECC, Bambuja Cements और भारत की सबसे बड़ी cement company, Ultra Tech Cement में minority holding भी है इसके अलावा अगर निर्मान की बात करें तो LIC भारत की सबसे बड़ी construction company, L&T की सबसे बड़ी shareholder है चलना बहुत हो गया, अब आए कोई कार चलाते हैं हमारे पास दो विकल्प हैं हम भारत की सबसे बड़ी car company, Maruti Suzuki या भारत की प्रमुक SUV निर्माता, Mahindra & Mahindra की car चुन सकते हैं वैसे, Mahindra & Mahindra दुनिया की सबसे बड़ी tractor बनाने वाली company भी है हम जो भी brand चुनते हैं LIC की इन दोनों company'ों में 5% से ज्यादा की share holding है लेकिन क्या होगा अगर car की बजाए हम एक motorcycle की सवारी करें उस मामले में भी LIC minority shareholder है बजाज auto, TVS और दुनिया की सबसे बड़ी two wheeler निर्माता hero motocop की अब हम हमारी bike धलते हुए सूरज की ओर लेकर जा रहे हैं लेकिन क्या होगा अगर हमारा petrol खतम हो जाए अगर petrol की बात करें तो यहां भी LIC का minority हिस्सा है तेल marketing companies जैसे ONGC, BPCL, Gale, Castrol India और भारत की सबसे बड़ी commercial oil company Indian oil में अब हम हैं एक आलिशान होटल के बाहर यह है ITC Group का होटेल ITC Maratha ITC के पूरे भारत में 100 से भी ज्यादा luxury hotels हैं वो एशिया की सबसे बड़ी cigarette बनाने वाली company भी है ITC के पास Fyama, Vivalp और Savlon जैसे popular personal care brands हैं और इतना ही नहीं ITC इंडिया की सबसे बड़ी branded foods company में से एक है इस विशाल ITC Group की दूसरी सबसे बड़ी shareholder है LIC चलिए ITC से अब हटकर IT यानि Information Technology की बात करते हैं LIC 4% से ज्यादा हिस्सा hold करती है Infosys, Vipro और TCS में ECS भारत की सबसे बड़ी IT company है जिसका market cap साथ लाग करोड से भी ज्यादा है चलिए अब थोड़ी देर रुख जाते हैं और देखते हैं ढलते हुए सूरज को जो अपने साथ धीरे धीरे ये सुनहरा दिन ले जा रहा है आराम करते हुए आईए एक phone call करते हैं जिस mobile network का हम उपयोगर रहे हैं वो है दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा mobile network Jio Jio हिस्सा है भारत की सबसे बड़ी publicly traded company Reliance Industries का जो अपरेट करती है दुनिया में सबसे बड़ी oil refinery और हाँ LIC Reliance Industries के 6% shares की मालिक है चलिए अब आकाश की ओर देखते हैं अगर हम गौर से देखें तो हमें नजर आएगा fighter plane तेजस जिसे बनाया है हिंदुस्तान Aeronautics ने हिंदुस्तान Aeronautics में लगबग 7% की shareholding है LIC की इसके अलावा LIC का भारत की सबसे बड़ी बिजली उत्पादन उपकरन company BHEL में लगबग 10% shareholding भी है अब पहुँचेंगे हम हमारे आखरी stop पर ये है National Stock Exchange जहां बड़ी से बड़ी कंपनियों की किस्मत रोज बदलती रहती है NSE पर जो कंपनियों की trading होती है उनमें शामिल है telephone company MTNL, biscuit company Britannia Industries, भारत की सबसे बड़ी footwear company Bata India, भारत की सबसे बड़ी private port company Adani Ports और दुनिया की सबसे बड़ी viscose rayon fiber company Grassin Industries इन सभी कंपनियों में एक चीज क्या समान है? हाँ, LIC की इन सभी कंपनियों में minority shareholding है इतना ही नहीं, National Stock Exchange में भी LIC की 12% से ज़्यादा की हिस्सेदारी है लेकिन फिर भी ये सारी investments LIC की कुल संपत्ती का बस एक छोटा सा हिस्सा है LIC भारतिय government bonds में सबसे बड़ी निवेशक है इन सरकारी bonds के पैसे देश के विभिन, खर्चों और प्रजेक्स में उप्योग किये जाते हैं इसके अलावा, LIC Indian Railways को funding provide करती है एक charity foundation चलाती है और हाल ही में LIC ने 100 करोड से ज्यादा रुपए PM case fund में donate किये है इस 6 दशकों पुरानी company को करीब से देखने पर पता चलता है कि कैसे LIC भारतिय अर्थ विवस्ता के लगभग हर हिस्से को आज तक प्रभावित कर रही है इसलिए अंत में मैं बस इतना ही कह सकता हूँ कि ये है LIC का विशाल बिजनिस सामराचिय